तो पिछली क्लास में जो अभ्यास प्रश्न पीछे दिख रहा है ये करा था, आप लोगों को याद है? सबको पता है ना? आज भी हम लोग कुछ इसी में आगे बढ़ेंगे, लेकिन क्लास को कुछ मतलब एक्स्ट्रा मिलेगा आज, तो इसलिए आप पूरा एंड तक देखिएगा। सबसे पहले ये बताइए कि जो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन यानी बीजगणितीय व्यंजकों का जोड़ घटाना गुणा भाग कल हुआ था, क्या आप सभी को समझ में आया था? आया था सभी को समझ में? आ, सोनी सिंह आपका कमेंट आ रहा है, मोनू पटेल, फिजा खान, रोशनी, बिमलेश, आरती, सोनाली, सपना, पांडे जी, लकी, मोहित, मंजू, राहुल होंडे और रविशंकर, अन्नू शुक्ला, मोहित सिंह, सुप्रिया त्रिपाठी, दिव्या तिवारी, सबके कमेंट्स आ रहे हैं। कुछ भी ऐसे भी छात्र हैं जिनके कमेंट्स हाइड हो रहे हैं, वो बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। अगर आप लोग कल की ये सारी बातें समझ गए थे, इसको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, तो आप लोग यस लिख के कमेंट करिए, और अगर आप लोग चाहते हैं कि इसको और पढ़ाया जाए तो आप लोग नो लिख के कमेंट करिए। जल्दी करिए, यस या नो में बताइए। आगे बढ़ते हैं। आ, ये केबल शायद दिख रही है उसमें, इसको मुझे इसमें किसी तरह छुपाना होगा। हम्म, ठीक है, बताइए, फटाफट बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। पता नहीं क्या हुआ इसमें, देखने दीजिए। इसमें दोनों तरह के लोग हैं, कुछ लोग हैं जो ये सारी चीज़ें समझ गए हैं, कुछ लोग हैं जो नहीं समझे हैं। अ, वैसे ये सब जो भी टॉपिक कल चला था ये थोड़ा सा अलग है, मतलब इसे कुछ ज़्यादा ही समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जल्दी से समझ में नहीं आता है। एक्चुअली ये बात करें तो अलजेब्रा में आता है, एडवांस में थोड़ा सा। तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा और भी आगे आज बता देते हैं, अभ्यास प्रश्न करवा देते हैं। अ, शिल्पा केसरवानी जी गुड इवनिंग, Satyam ji good evening. आप लोग ये बताइए कि आप सभी को टेबल कितने तक याद है, पहाड़े? ईमानदारी से बताइए, तब तक हम इसको रेडी करते हैं। आप लोगों को टेबल कितने तक याद है? आप लोग कहेंगे इसमें इसका क्या मतलब है, टेबल वेबल का मतलब है, अगर आपको मैथ्स पढ़ने हैं ना तो छोटी-छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए। एक और भी सवाल कर रहे हैं, ध्यान से सुनिए। अगर मैंने कहा कि 80 और 90 यानी 8080 एंड 9090 के बीच में कितनी प्राइम नंबर है, एक शब्द में जवाब दीजिए तुरंत। 80 और 90 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, कितनी हैं? ये छोटी-छोटी बातें आपकी जुबान पे रहनी चाहिए। जैसे कोई आपसे आपका नाम पूछता है तो आप पट से बता देते हैं ना, वैसे झट से आपको बताना चाहिए।
देख रहे हो ऐसे ऐसे जुड़े हैं, क्या कहें, कोई बाईस बता रहा है, कोई चालीस बता रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है कि इनके ससुरारी से गिफ्ट आया है इतना, क्या कहें, चलो जाने दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज क्या है टॉपिक, तो फिलहाल अलजेब्रा का ही चलेगा। क्वेश्चन जो पूछा था वो मैं सब करवा चुका हूँ। लाइव नंबर आज ट्वेंटी सेवन है, क्लास नंबर ट्वेंटी सेवन है। क्यों ट्वेंटी सेवन है कि क्या है भाई? ट्वेंटी सेवन ही है ना? हम्म, ठीक है, ओके। तो मैंने ये जो पूछा था पहले उसका जवाब दे देते हैं, क्योंकि कुछ छात्र इंतजार में होंगे कि बताया जाए। मैंने पूछा था कि अस्सी और नब्बे इनके बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं। अभाज्य संख्याएं के बारे में आप तो नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन इसका जवाब देते हैं। देखिए एक्चुअली जो संख्या कम से कम दो नंबर से पूर्णतः डिवाइड हो जाती है वो भाज्य संख्या कहलाती है, मिनिमम दो से, लेकिन उसमें वन को नहीं गिनते हैं क्योंकि वन से तो सारी नंबर डिवाइड होती हैं। पूरी तरह सुन लीजिए, वो संख्या जो वन से और खुद से, वन से और खुद से, मतलब जैसे एट जीरो एट्टी की बात करें तो एट्टी खुद से अपने आप से पूरी तरह से डिवाइड हो जाए और भी किसी एक संख्या से फुली डिवाइड हो तो वो भाज्य संख्या कहलाती है। ठीक है, कुछ लोग जैसे सतासी हो गया, एटी सेवन हो गया, या ट्वेंटी वन हो गया, थर्टी थ्री हो गया, नाइन्टी नाइन हो गया, इनको भी अभाज्य समझ लेते हैं। ये उनकी बहुत बड़ी भूल है, समझ रहे हैं ना। तो इसमें अगर हम बात करें अस्सी, इक्यासी, बयासी, मुझे लगता है कि तिरासी एक क्या है, अभाज्य संख्या है। चौरासी, पचासी, छियासी, सतासी, अठासी, नवासी और ये एटी नाइन है। क्यों, सही है ना? और कोई भी संख्या अभाज्य नहीं है। इसका सही जवाब था दो। जिन लोगों ने दो बताया था उनका सही है। अस्सी और नब्बे के बीच में सिर्फ और सिर्फ दो अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है, कितनी है? दो अभाज्य संख्याएं हैं। अभिनीश पटेल, मोनू, कॉमेडी मौज, भूख लगी है। अच्छा, अभी लंगर परोसेंगे, बैठे रहो, हाँ दिल थाम के बैठो, लंगर मिलेगा अभी। चलो तो आगे टॉपिक पे बढ़ते हैं। अलजेब्रिक एक्सप्रेशन के बारे में कल चर्चा हुई थी, तो आप लोग मुझे इसका जवाब फटाफट बताइए, ईमानदारी के साथ, पूरी ईमानदारी से, शिद्दत से, हाँ वफादारी के साथ बताइए। अगर हम इसका मल्टीपल करने को बोलें तो क्या आएगा? आप कुछ भी कर रहे हैं, अगर आपको मैथ सीखना है ना, ये सबके लिए है, ये मास्टर क्लास है सबके लिए है। बताइए, जल्दी करिए।
जो बातचीत कर रहे हैं इनको सर ब्लॉक करिए आप जल्दी जल्दी, जो भी फालतू की बातचीत कर रहा है इनको ब्लॉक करिए, सुन रहे हैं ना? हम्म, तुरंत, बिल्कुल कुछ नहीं पूछना, कुछ नहीं बोलना है, फिर पढ़ने वाले रहेंगे दो ही रहेंगे, वो ठीक है। चलो ठीक है, आ, इसका जवाब जो सबसे पहले दिया मैं कमेंट उनका देख पा रहा हूँ। आइए हम इस पे चर्चा करते हैं, आगे बात करते हैं। कल मैंने इसके पीछे भी कुछ और छोटी बातें पढ़ा था, जैसे मान लेते हैं कि तीन नहीं तेरह लिख लीजिए, ए और बी का स्क्वायर। अगर मैं इसमें बोलूं कि ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर का गुणांक क्या है तो क्या होगा बताइए? ए बी का स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, कोफिशिएंट बताइए। ये छोटी बात है साथियों। मैंने ये भी बताया था कि जो वेरिएबल्स होता है यानी चर पद होते हैं, उनके साथ में जो भी नंबर लगा होता है यानी कांस्टेंट लगा होता है वही क्या है, वही उसका गुणांक होता है। तो अगर इसमें हम ए बी का गुणांक की बात करें, अ, सबसे पहले पूजा मिश्रा जी ने जवाब दिया है, अनुपम दूसरे नंबर पर हैं और रश्मि सिंह तीसरे नंबर पर, ठीक है। तो थर्टीन है क्योंकि इनके साथ में लगा हुआ जो कांस्टेंट है वो वन थ्री थर्टीन है, ठीक है, आप लोग ये जानते हैं। तो जब इसका हम मल्टीपल करते हैं तो जो गुणांक होता है यानी कोफिशिएंट, आपने यहाँ से देखा, उसका गुणा अलग से करते हैं, समझ रहे हो ना। इसमें दो लोग हैं ब्रैकेट के अंदर, तीन प्लस नौ एक्स, ऐसे हैं कि जैसे कोई एक गार्जियन है, इनके दो लड़के हैं, हाँ? एक का नाम मोनू है, एक का नाम सोनू है। अब इसमें कोई मोनू सोनू होगा तो गरियाना नहीं है। तो अगर वो कुछ भी करेंगे तो एक बच्चे के लिए नहीं करेंगे, दोनों के लिए करेंगे, क्योंकि उनके लिए दोनों बराबर है। आप समझ रहे हो ना? हाँ, कुछ ऐसे भी हो अपवाद जो ना करते हो, बाकी हमें जहाँ तक लगता है कोई भी गार्जियन अगर करता है कुछ भी चीज़ तो सो सोचता है, कोशिश करता है कि दोनों के लिए हो। अगर किसी की दो बेटियां हैं, शादी में वो फोर व्हीलर कार दे रहा है अगर एक को तो दूसरी को भी देता है, है ना? अगर नहीं देगा तो बात गड़बड़ हो जाएगी। तो वैसे क्या है, इसमें अगर हम मल्टीपल करेंगे तीन एक्स का स्क्वायर का तो दोनों में करेंगे, पहले तीन में करेंगे फिर नौ एक्स में करेंगे, समझ रहे हैं ना? तो तीन एक्स स्क्वायर का गुणा तीन में करेंगे, इनको बगल में लाके निपटा लेते हैं ये ऐसे, ठीक है। नंबर का नंबर में मल्टीपल होता है तो तीन का तीन में हो जाएगा तो नौ हो जाएगा, और यक्स का स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, ठीक है, नौ एक्स का स्क्वायर। सुमित पांडे को ब्लॉक करिए, सुमित पांडे, समझ पाए? इस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है क्योंकि इसके साथ में कोई प्रकार का वेरिएबल्स नहीं है, तो वो नंबर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये नाइन एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे। लेकिन अभी कहानी खत्म नहीं हुई, मैंने कहा था कि जब करेंगे तो दोनों में करेंगे, तो अब तीन एक्स का स्क्वायर का गुणा नौ एक्स में भी करेंगे, बीच में प्लस का साइन था तो प्लस वैसे ही लगा दिया जाएगा। क्लियर? किसी को कोई डाउट नहीं ना? आइए, अब तीन एक्स का मल्टीपल करेंगे नाइन एक्स में, इतना ठीक है। तो साथ ही मेरे क्या करेंगे, तीन का गुणा नौ में करेंगे तो ये सत्ताईस हो जाएगा, और ये यक्स का स्क्वायर है, ये यक्स का पावर वन है, तो ये क्या होंगे आपस में जुड़ जाएंगे। क्या जुड़ेंगे, घातांक जुड़ जाएंगे। मैंने बताया था कि गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, मल्टीपल करने पे जो उनकी पावर होती है आपस में ऐड हो जाती हैं। तो ये एक घात और ये दो घात जुड़ के तीन घात हो जाएगी, तो सत्ताईस एक्स का पावर तीन आएगा। ये इसका फाइनल आंसर होगा। अच्छा, इसमें कितने लोग ऐसे हैं जो इसको पहले से जानते थे, ऐसे कर लेंगे? कितने लोग हैं, ईमानदारी से बताना। अगर आप जानते थे तो आप यस लिख के कमेंट करिए, और नहीं जानते थे तो नो लिख के कमेंट करिए, जल्दी करिए। ठीक है, इतना हो गया। इसको हम दोबारा से इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा अलग है और ये बच्चों को, साथी जो हमारे जुड़े हैं उनको थोड़ा कम समझ में आता है। अभिनीश पटेल नहीं जानते थे। हाउ टू पोजीशन फ्लास क्या लिखे हैं भाई, इंग्लिश तो मुझे आती नहीं है। हाँ, इनका नाम है इतना खतरनाक। ठीक है, जिनको भी नहीं आती वो सीख जाएंगे, बिल्कुल दिल थाम के बैठिए, सब आएगा, टेंशन मत लीजिए, बस एक उम्मीद बना के रखिए, है ना, समझ रहे हो ना, उम्मीद जिंदा रहनी चाहिए बस। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना, और एक ही उम्मीद पे सब कुछ मिल जाएगा। आइए इधर साइड में आइए। हम्म, तो ये हो गया यक्स का पावर माइनस का फाइव। अगर इसका मल्टीपल कुछ ऐसा हो रहा है तो क्या आप लोग कर लेंगे? क्या आप लोग कर लेंगे, बताइए। रश्मि सिंह, ठीक है, अब तो समझ में आ गया। नरेश, बहुत अच्छे। देखिए आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं, ये धोखा है सिर्फ, इस महीने लगातार धोखा मिल रहा है। क्यों भाई, आप लोग को क्या चाहिए? फटाफट क्लास को लाइक जरूर करिए आप लोग, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं चलने वाला है। देखिए इसको भी ऐसे ही करेंगे, पहले x का पावर फाइव का मल्टीपल इसमें करेंगे, फिर x का पावर ये माइनस फाइव का मल्टीपल इसमें करेंगे। तो x का पावर माइनस का फाइव इंटू यक्स, ये आप सबको अच्छे से पता है कैसे क्या होता है, समझिए। ठीक है, इसकी घात एक है, आपको पता है गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, गुणा करने पर घातें क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं। तो साथियों ये यक्स का पावर माइनस का पाँच और ये इसमें वन जुड़ जाएगा, तो यक्स का पावर माइनस फोर आएगा। क्या आएगा, एक्स का पावर माइनस का फोर आएगा।
ठीक है, क्लियर। तो ये हमने मल्टीपल इसमें किया तो यक्स का पावर क्या आया, फोर आया, और वो प्लस माइनस किसमें, माइनस में आया, याद रखना। अभी सिर्फ और सिर्फ इसका मल्टीपल सिर्फ इसमें हुआ है। अब यक्स का पावर फाइव का मल्टीपल इसमें भी करेंगे, अगर किसी को समझ में आ गया तो जल्दी बता दो। हाँ, इसमें भी करेंगे, ध्यान से देखना। जब इसका मल्टीपल दो में करेंगे तो ये हो जाएगा दो यक्स का पावर माइनस फाइव। बीच में जो प्लस का साइन या जो भी साइन था इसके साथ में, इसके पहले प्लस था दो, इसके पहले भी प्लस था, इसलिए यहाँ प्लस रहेगा, तो टू एक्स का पावर माइनस फाइव। आया समझ में, क्लियर। उसके बाद आगे समझना, ये तो इसका मल्टीपल इन दोनों में हो गया बारी बारी, लेकिन अभी वन भी तो बचा है, वन से भी पूरे में सब में बारी बारी से गुणा करेंगे, ठीक है। तो वन का मल्टीपल एक्स में करेंगे तो साथ ही मेरे यक्स हो जाएगा, वन का मल्टीपल टू में करेंगे तो ये टू हो जाएगा। अब आप लोग मुझे ये बताओ, क्या इनमें कोई सजातीय पद हैं जिनको जोड़ा घटाया जा सकता है? बताइए, क्या इनमें कोई सजातीय पद हैं जिनको जोड़ा घटाया जा सकता है? आ, कमेंट में सबका देख रहा हूँ, ये छोटका सा मोबाइल लिया हूँ, ये किसी में दिख रहा है। सुमित, दीपेंद्र, है कोई? बोलो फटाफट बताओ। नहीं ना, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कोई नहीं है, क्योंकि इसकी घात अलग है, इसकी भी अलग है, इसका अलग है, सब अलग अलग है। ये तीर गांव मीर गांव जा रहे हैं, ये कहीं कुछ नहीं जुड़ने वाले, ये आंसर हो जाएगा बस। सुमित क्या जुड़ेगा बताइए? अर्चना देवी, ये क्लास में ही प्रैक्टिस होता है, ये प्रैक्टिस ही हो रहा है, ठीक है, इसी में सब हो जाता है क्लास में, अलग से कुछ नहीं करना पड़ता है, इसी में प्रैक्टिस हो जाएगा। नेहा वर्मा, ठीक है नेहा, बहुत अच्छे, कोशिश करते रहिए, बस कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, बस एक बार ट्राई करते रहिए, हर बार बार, एक बार फेल हो जाएंगे, दोबारा ट्राई करना नहीं भूलना। फेल का मतलब क्वेश्चन गलत हो जाए तो। तो आगे बढ़ा जाए फिर। हाँ, इसमें कुछ अलग तरह के भी प्रश्न करना चाहिए, थोड़ा सा रुकना, मैं कुछ क्वेश्चन देखता हूँ जो आपके काम के हैं। सजातीय विजातीय पर तो कल देखा ही था। अमित सिंह बच्चा आप ही की सरकार बनने वाली है बाबू, आप ही की बनेगी। हाँ बस आप दोबारा मत पूछना। चलो आ, इसमें बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन दिए गए हैं, बहुत छोटे छोटे दिए। हम्म हाँ, अगला चैप्टर में सर्कल चलेगा, चैप्टर नंबर टेन में आ, सर्कल और लाइन, सरफेस वगैरह जो है ये सब पढ़ाया जाएगा।
ठीक है, आइए अब हम बात करते हैं, जैसे मैंने लिखा तीन एक्स का स्क्वायर प्लस नौ और प्लस यक्स का स्क्वायर, ये कितना पदीय है बताइए, ये कितना पदीय बहुपद है? तीन पदीय है, द्विपदीय है या पांच पदीय है? फटाफट बताइए। अगला ये भी बताइए कितना पदीय है, x plus one plus y plus z, फटाफट बताइए। सुरेश चंद्र, प्रीति देवी, हाँ हाँ मैं सबको देख रहा हूँ, सबको देख रहा हूँ, सबको देख रहा हूँ, सब लोग अच्छे लग रहे हो, मुंह धुल के बैठे हो, चलो कोई दिक्कत नहीं। हम्म आ, गुलशन बोल रहे हैं तीन है, ठीक है। देखिए इसमें ये दोनों सजातीय पद हैं क्योंकि इनकी घातें बराबर हैं और चर भी बराबर हैं, तो ये आपस में जुड़ जाएंगे। तो भाई साहब अगर ये जुड़ेंगे तो ये हो जाएंगे फोर एक्स का स्क्वायर और प्लस का नाइन। अब इसमें कुछ नहीं हो सकता है, इसमें कुछ नहीं हो सकता, ये जुड़े घटेंगे नहीं, यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मैंने उस दिन बताया था कि जो लोग उम्र में और क्या जाति में, धर्म में, सोच विचार में और बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो मैंने बताया था, कुछ कॉमन होते हैं, उन लोगों में दोस्ती हो जाता है, प्यार हो जाता है, मोहब्बत हो जाती है, बताया था ना। तो वैसे इनमें है, आपस में मिल घुल जाते हैं, तो कुछ ऐसे ही है, समझ रहे हो ना आप। इनकी घातें बराबर हैं, इनके चर बराबर हैं, तो ये आपस में जुड़ जाते हैं। मैं और तुम ये मिलके क्या हो गए, हम हो गए, समझ रहे हो, ऐसे। लेकिन ये नहीं, ये जाति धर्म, इनके संस्कार, इनके वेशभूषा सब अलग अलग हैं, क्योंकि ये एक्स है, वाई है, जेड है, सब अलग अलग है। ये वन एक नंबर अलग है, ये जुड़ेगा नहीं, तो नहीं जुड़ेगा, कुछ नहीं होगा, तो तीन एक चार पदीय है, तो ये क्या है, चर पदीय है। इसे चर पदीय नहीं क्या बोलेंगे, चतुर्थ पदीय ना, समझ में आया ना। ये क्या है, चार पदीय व्यंजक है, जिसे एक प्रकार से चार पदीय या छह पदीय नहीं बोलते हैं, आ, तीन पद तक त्रिपदीय बोलते हैं, उससे ज्यादा अगर होता है बहुपद बोलते हैं। ठीक है, क्या है, पॉलिनोमियल है, इंग्लिश में पॉलिनोमियल बोलते हैं। सबको समझ में आ रहा है ना, तो दिमाग में घुस रहा है कि नहीं, थोड़ा बहुत बुझा रहा है कि नहीं? हम्म? अगर बुझा रहा है तो बताइए। हाँ हाँ आ रहा, समझ में आ रहा है। चलिए आगे बात करते हैं, इधर साइड में आइए और देखते रहिए। आ, मुझे लगता है कि आप लोग ये समझ गए होंगे। तो इसमें अगला क्या है, अ, तल, तलखंड, रेखा बिंदु, ये सारी चीजें हैं। ये कौन सी मुसीबत आ गई भाई, हाँ? इनको वॉइस क्लियर नहीं आ रही, मुझे तो सब सुनाई पड़ रहा है।
सब क्लियर है सुमित, अपना कान में थोड़ा तेल और डाल लो, खोद लो, डंडा वंडा डाल के थोड़ा सही कर लो। हाँ चलो आएगा, चलो चलो ठीक है ठीक है। हाँ तो एक बात ये बताइए, और one upon five X Y का स्क्वायर, ठीक है, प्लस वन अपान थ्री और ये एक्स का स्क्वायर वाई और इसके साथ में मान लो यक्स भी, तो इन दोनों को जोड़ेंगे घटाएंगे या जो भी करेंगे तो कितना आएगा बताइए। ये क्वेश्चन है, कितने लोग हैं जो इनको कर लेंगे? बहुत ही सिंपल सा है, इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा, लेकिन जो हम बता रहे हैं वही है बस। बताइए। आंकड़ों का प्रबंधन, पिक्टोग्राफ भी पढ़ा था, इसके पीछे परसेंटेज भी पढ़ा है, अब रिवीजन ही करना है, ठीक है। एक दो चैप्टर बचा है उसको करवा के सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। देखिए मैं बताता हूँ, यहाँ आइए, ये तो सिंपल सा है, इसे वैसे ही लिख देंगे one upon five X Y का स्क्वायर प्लस इसमें यक्स का स्क्वायर है, नीचे भी यक्स है, ये आपस में कहीं एक प्रकार से तो कट जाएगा, वैसे कटता नहीं है, घातें घट जाती हैं, ठीक है, सही भाषा ये है। तो इसको ऊपर अगर हम इस तरह से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिर्फ यक्स बचेगा और वाई बचेगा, इनके हर बराबर नहीं है, हर बराबर कर लेंगे, मल्टीपल कर लेंगे, तिरछा गुणा कर लेंगे, ठीक है। ये ऐसे हो जाएगा, तीन का इसमें गुणा होगा, पाँच का इधर होगा, ये हो जाएगा कितना, तीन एक्स वाई का स्क्वायर और प्लस ये पाँच एक्स वाई, इनका आपस में क्रॉस मल्टीपल हो जाएंगे, ये पाँच तिहाई पंद्रह। अब इसके आगे ये जुड़े घटेंगे नहीं, क्यों नहीं जुड़े घटेंगे? क्योंकि इनकी घातें अलग अलग हैं, इनमें यक्स है वाई है, इसमें भी यक्स है वाई है, इसमें तो यक्स की घात वन है, इसमें भी वन है, लेकिन वाई वाला गड़बड़ कर रहा है, वाई वाला गड़बड़ कर रहा है, इसमें इसकी घात दो है पर इसके एक है, इसलिए ये आपस में नहीं जुड़े घटेगा, यही आंसर हो जाएगा, या फिर इसी पे छोड़ देंगे, ठीक है। जल्दी करवा दें, ठीक है, बहुत जल्दी खत्म करवा देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। देखिए जब क्लास लाइव नहीं होती, अगर ये प्रीमियर वीडियो भी आता है, आपने देखा होगा, तो आपको देखना चाहिए, किसी भी तरह का वीडियो आ रहा है या क्लास आ रही, उसे आप इग्नोर ना करें, क्योंकि वो बड़ी मेहनत से बनाई जाती है। आपको क्या लगता है कि अगर लाइव नहीं है, अगर कभी वीडियो पब्लिक हो रहा है, तो क्या आपको लगता है कि वो वीडियो सिर्फ बटन दबा देने से बन जाता है क्या? अरे किसी न किसी इंसान को आके यहाँ सारी एक्टिंग करनी पड़ेगी, तभी वीडियो बनता है। तो कोई वीडियो बनाएगा या लाइव करेगा, मेहनत तो उतना ही करना पड़ेगा ना।
ठीक है, तो अच्छा एक और सवाल बताइए, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर क्या है? पिक्टोग्राफ पढ़ाया गया था रश्मि जी अभी आ, शायद क्लास नंबर 24 या 23-24 में देख लीजिए, पढ़ाया गया था, पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में पढ़ाया गया है। पिक्टोग्राफ का पूरा चैप्टर एक वीडियो में है, आप देख लीजिए उसे जाके। नेहा बता रही दो है, अनुपम का दो आ रहा है और how to position फ्लास, इनका नाम है खतरनाक है, पढ़ना ही गलत है। चलो हाँ, तो सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या वो दो है। जो लोग वन को बोल रहे हैं भैया ये बिरादरी के बाहर है, ये ना तो भाज्य है ना अभाज्य है, ठीक है, ये ना भाज्य है ना अभाज्य है, तो दो ही क्या है सबसे छोटी सम संख्या है। इसके बारे में और भी बहुत जगह सुनने मिलता है, पेपर में भी कभी-कभी आता है कहीं-कहीं। तो एक ऐसी संख्या है ना, जैसे रावण की नगरी में वो विभीषण जी थे, यानी राक्षस नगरी में होते हुए भी वो रामचंद्र जी की पूजा करते थे, श्री राम भगवान की पूजा करते थे, कुछ वैसे ही है। कैसे? क्योंकि ये सम संख्या है और अभाज्य भी है। बाकी कोई भी संख्या सम अगर है तो वो अभाज्य नहीं होती है, सभी सम संख्याएं भाज्य होती हैं, सिर्फ दो को छोड़कर। दो को छोड़कर बाकी सभी क्या होती हैं, सम संख्याएं भाज्य होती हैं, याद रखना, ठीक है। हाँ, तो मुझे लगता है कि इसमें सब बहुत कुछ हो गया, क्या और क्या किया जाए आगे। इस तरह के सारे पद आप लोग कर लेंगे, आ, सब कुछ कर लेंगे ना। देखिए समझिए, यहाँ पे इधर साइड में आइए, क्वेश्चन देखिए, एक बटा तीन यक्स का पावर पाँच वाई जेड, क्या ये जेड है, जेड फॉर जेब्रा, जेब्रा मतलब गधा। चलो हाँ, तो ये क्या है भैया, ये नाइन है, यक्स का पावर फाइव और वाई और प्लस ये है तीन। बताइए इसको अगर हम मल्टीपल करें तो कितने लोग कर लेंगे, बोलिए कितने लोग कर लेंगे? अरे बोलो ना भाई, बोलो ना बाबू राजा, बोलो ना जल्दी जल्दी, चलो शर्माओ नहीं। आ, थोड़ा मैं इसको पिला देता हूँ, मतलब स्याही इंक। नरेश बाबू क्या चाहते हो तुम, दिल चाहते हो कि जान चाहते हो या दोनों चाहते हो, बोलो क्या इतना परेशान हो?
बोलो बोलो जल्दी बोलो, ये बड़ा बदबू करता है इसलिए मुंह बन रहा है। चलो ठीक है, इसको आप लोग कर लेंगे ना, एक्सरसाइज ही हो रहा है। चलिए ये एक्सरसाइज ही हो रहा है और कुछ नहीं है। देखिए इनका मल्टीपल करेंगे तो पहले नंबर नंबर का कर लीजिए। वन अपान थ्री का मल्टीपल नाइन में अगर करेंगे तो तीन से कट जाएगा तो सिर्फ तीन आएगा, ठीक है। तो याद रहे यहाँ पर फाइनल में तीन आएगा। और यक्स वाई जेड जो भी है इनको अलग से ले लीजिए, इनको अलग से ले लीजिए, इनका भी आपस में मल्टीपल कर दीजिए, ठीक है। तो इसकी घातें पाँच है, इसकी भी पाँच है, ये जुड़ जाएगा तो यक्स की घात दस हो जाएगा। ये वाई है, ये वाई है, वाई की घातें वन वन है तो इनकी घातें एक एक जुड़ जाएंगी तो वाई की घात दो हो जाएगा। और इसमें भैया कहीं जेड वर्ड तो है नहीं, ए चाचा ये था नहीं, है ना जेड इसमें, लेकिन इसमें नहीं है। तो ये जेड क्या होगा, ऐसे ऐसे इसके साथ में आ जाएगा, यानी फाइनल में आ जाएगा, आ, इसके बगल में लगेगा आ, ये, ठीक है। इसमें किसी को कोई मुसीबत कोई परेशानी नहीं ना? चलो ठीक है, ओके डन। तो ये तो अभी आधा हुआ, पूरा नहीं हुआ। पूरा भी कर लीजिए। इनका मल्टीपल पूरे का इस पूरे में हो गया तो इतना आ गया। क्यों आ गया? क्योंकि ये वन अपान थ्री था, ये सिर्फ नाइन था, ये नीचे ऊपर हुआ तो गड़बड़ हो गया, मतलब कट गया। अब ये बीच में प्लस का साइन है तो प्लस लगा दिया। इनको अलग कहीं निपटा लेंगे तो अच्छा रहेगा। सिर्फ तीन है ना, तो एक बटा तीन का गुणा तीन में करिए, ये तीन से तीन कट जाएगा, वन आएगा। यानी ये जो यहाँ पर वेरिएबल्स थे वो खत्म हो जाएंगे, सिर्फ इतना आएगा कांस्टेंट जितना है, यक्स के पावर फाइव वाई जेड। यहाँ यक्स की घातें दस हैं, यहाँ पर पाँच है, यहाँ वाई की घात दो है, यहाँ पर वन है, यहाँ जेड की घात वन है, यहाँ भी जेड की घात वन है। इन सभी की घातें आपस में बराबर नहीं है, इसलिए ये आपस में नहीं जुड़ेंगे, तो यही फाइनल आंसर हो जाएगा। समझ में आया ना? सभी को समझ में आ रहा है ना? तो इसमें मैं और क्या करवाऊं, मुझे लग रहा है कि इसमें बहुत कुछ हो गया है। हम्म हाँ, आइए मैं घटाने वाला थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ, क्योंकि ये है तो बहुत आसान, जो लोग को आता है उनका बड़ा बोरिंग भी लग रहा है, लेकिन जिनको नहीं आता ना उनके दिल का दर्द कोई सुनता नहीं है। मुसीबत ये है, वो अकेले में तड़पते रहते हैं, तड़पते रहते हैं, वो क्या कहते हैं ना, धोखा खाए हुए आशिक की तरह, कोई उनकी सुनता नहीं है, कुछ अच्छा लगता नहीं है। तो मैं उन्हीं के दुख दर्द को समझ के इसको बताने वाला हूँ। आइए देखिए, समझिए।
देखिए जैसे अगर मैं बोलूं सिंपल में कि पाँच यक्स से आप दो यक्स को घटाइए, इसका आंसर तो आप कहोगे तीन एक्स आएगा, सिंपल सा है। लेकिन आखिर तीन एक्स आएगा क्यों, कैसे आएगा, थोड़ा डिटेल में समझ लीजिए, बाकी बड़े-बड़े क्वेश्चन में आप कर ले जाएंगे। ये पाँच एक्स है ना, आखिर ये पाँच एक्स आया कैसे होगा बताइए, ये पाँच एक्स कैसे आया होगा? अगर हमने एक रोटी लिया है आटे वाली, सिंपल वाली, तो रोटी कैसे बनी होगी सोचिए भाई। एक रोटी कैसे बनती है? रोटी खाए हो सभी क्या? हम्म, क्या रोटी नहीं तो क्या मिट्टी खाते हैं? रोटी तो हर कोई खाता है। तो कैसे बनता है? अगर बहुत लंबी प्रक्रिया ना बताएं, सिर्फ गेहूं से शुरू करें तो गेहूं की पिसाई होती है, उसको गूंथा जाता है, पानी मिलाया जाता है, हाँ, पटका जाता है, बेला जाता है, और क्या क्या होता है, बहुत कुछ होता है, तब जाके पकता है, तब रोटी बनती है। तो उसी तरह से हम पाँच एक्स के बारे में बात की है कि ये कैसे आया। देखिए इसकी थोड़ी सी डिटेल में समझिए इसको, जो बताना चाहते हैं वो देखिए। पाँच एक्स का मतलब ये x plus x plus x plus x, आ, ये फाइव टाइम रहा होगा, जुड़ा होगा तब आया होगा। बोलिए हाँ, सही बोल रहा हूँ ना? ये ऐसे रहा होगा पांच बार, तो इसका मतलब ये है यक्स प्लस यक्स, इसको हम थोड़ा पिछले जन्म में ले चल रहे हैं। इसमें से माइनस का दो यक्स घटाना था, तो दो यक्स का मतलब यक्स प्लस यक्स दो बार, ठीक है। क्लियर हो रहा है ना कैसे आता है, क्यों आता है? अब समझिएगा। देखो भैया, अब इनका कोष्ठक ओपन कर देंगे, तीन हो गया, चार और ये पांच बार, ये माइनस का यक्स। याद रखना अगर ब्रैकेट के पहले माइनस होता है तो ब्रैकेट खुलने के बाद अंदर के जो भी टर्म्स हैं उनके साइन चेंज हो जाते हैं। ब्रैकेट खुलने के बाद अंदर के पदों के चिन्ह बदल जाते हैं। यहाँ पे प्लस था तो ये माइनस हो जाए, ये प्लस और ये minus, sorry minus plus cut गया, कैंसिल हो गया। आ, ये माइनस और ये प्लस हो गया, खत्म। भाई बचा ये तीन एक्स, तीन बार बचा है तो तीन एक्स हो गया, ये आंसर आ गया। आप डायरेक्टली इसको एक लाइन में भी कर सकते थे, लेकिन एक लाइन में नहीं इसलिए बताया क्योंकि मैं आपको समझाना चाहता था कि वास्तव में ये तीन एक्स आता कैसे है। सभी को समझ में आया तो फटाफट क्लास को लाइक करें। जितने भी हमारे नए साथी आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये क्लास सप्ताह में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री लाइव होती है। आज बृहस्पतिवार है, फिर भी ये क्लास चल रही है क्योंकि बीच में गैप हो गया था एक दिन, काफ़ी दिमाग डिस्टर्ब था, बहुत सारी मुसीबतें थी, पर्सनल प्रॉब्लम थी, मैं क्या बताऊं, बताने में भी शर्म है ना। तेरी बेवफाई का शिकवा करूं तो मेरी मोहब्बत की तौहीन होगी। सुने हो कि नहीं आप लोग? तो बस वही हाल है, इसलिए नहीं बता रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं फिलहाल।
इतना हो गया, इतना हो गया ना। अच्छा, कुछ मजे वाला चीज नहीं आ रहा आज, मजे वाला दिमाग नहीं आ रहा इस समय, इसलिए नहीं आ रही मजा क्लास में। अच्छा, मुझे गाना भी अच्छा आ गया क्या? थोड़ा शर्म लग रही थी इसलिए इधर मुंह करके गया हूँ। आ, तो ये हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, जो मैंने पढ़ाया था आप लोगों को उसके बारे में बात करेंगे। Zero point zero one into zero point zero zero one into zero point one two, इसका अगर सबका मल्टीपल करेंगे तो क्या आएगा बताइए, जल्दी बताइए क्या आएगा, कितना आएगा? देखिए इनका मल्टीपल करेंगे तो कैसे आएगा, सुनिए समझिए। यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन टू ट्वेल्व है। अगर हम दशमलव को हटा दें तो हमें कुछ ऐसे ही मिल रहा है, मिल रहा है ना। सबका मल्टीपल करेंगे तो वन टू ट्वेल्व आएगा, बारह आएगा। तो इसका आंसर जो भी आएगा फाइनल में इतना आएगा, लेकिन ये कंप्लीट नहीं क्योंकि इसमें दशमलव भी लगा है। दशमलव यहाँ पर दो अंक पर है, यहाँ पर तीन अंक पर है, यहाँ पर दो अंक पर है। तो साथ ही मेरे ये दो अंक, ये तीन अंक और ये दो अंक जुड़ जाएगा तो दो दो चार तीन सात, कितने पर? सात अंक पर डेसिमल लग जाएगा, सेवन डिजिट पर डेसिमल लग जाएगा। याद रहे यही चीज़ इसमें मेन है बस। तो सात अंक पर दशमलव लगेगा, दो अंक पहले से दिया है, पांच अंक इसमें बना लेंगे, उसके लिए हम पाँच जीरो लगा लेंगे, यहाँ दशमलव लगा के। समझ में आया ना सभी को? इसका सबसे पहला सही जवाब दिया था, उनका नाम था नेहा वर्मा ना, इन्होंने दिया तो सही था लेकिन गलत। अनुपम मौर्य का सही है और डॉली राजपूत का पूरा गलत है। किसी का सिर दर्द कर रहा है, किसी की कोई और मुसीबत है, मतलब सारी प्रॉब्लम हमारे खोपड़ी पर रखना चाहते हो का? हम्म, क्या करें? तब तो डॉक्टर लोग बेरोजगार हो जाएंगे। हाँ, सिर दर्द कर रहा है तो डॉक्टर के पास जाइए, दवाई लीजिए, दर्द करने वाला कोई काम मत करिए, सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए। और क्या कहें, चलिए तो ये हो गया। अब इसमें रिवीजन ही करना है क्योंकि पढ़े आप लोग बहुत कुछ हैं। अगर हम पिक्टोग्राफ के क्वेश्चन देंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा क्वेश्चन, छोटे-छोटे क्वेश्चन देते हैं।
ये बताइए कि सात सौ का जो पैंतीस है वो कितना परसेंट है? बताइए, फटाफट बताइए, जवाब दीजिए, फटाफट दीजिए। सेवन हंड्रेड का थर्टी फाइव कितना प्रतिशत है? सबसे पहले जो जवाब देगा उसे एक इनाम मिलेगा, तुरंत मिलेगा, सरप्राइज, फटाफट नगद मिलेगा, कोई उधार नहीं। चलिए जल्दी करिए, कोशिश करते रहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं, है ना। लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। बस आप एक बार, सिर्फ और सिर्फ एक बार कोशिश करिए। सबसे पहले कोई बताया? कोई नहीं बताया, अभी सब सो रहे हैं। हम्म? आ, सपना राठौर बता रही, मुझे ना लग रहा है कि इनका सही है। तो भाई सही है का? बहुत अच्छे, वेरी गुड। संगीता औरन क्लाफेच, मेरे को फॉलो करो। अच्छा, मतलब किसी के पास अब कोई काम नहीं बचा दुनिया में, इनको फॉलो करो सब लोग, बस ऑर्डर है ये, ये इनका ऑर्डर है, मतलब मेरा नहीं। पाँच परसेंट ठीक है। देखिए इसको करने का दो तरीका है, इसको करने का दो तरीका है। पहला एक छोटा सा तरीका है छोटे से सवाल के लिए, और दूसरा एक स्टैंडर्ड तरीका है जो सब में लगेगा हर जगह। तो मान लीजिए कि हमें नहीं पता ये कितना परसेंट है, हम मान लेते हैं कि सात सौ का यक्स परसेंट है कितना, पैंतीस, क्योंकि हमें नहीं पता था कितना है तो हमने यक्स मान लिया। तो अब ये सात सौ यक्स परसेंट, परसेंट हटाएंगे, जब चिन्ह हटाते हैं तो सौ से भाग हो जाता है, बराबर पैंतीस, दो जीरो से दो जीरो कट गया, तो सेवन यक्स बराबर पैंतीस, यहाँ से यक्स बराबर निकालेंगे तो ये पैंतीस बटा सात आएगा, बराबर में पाँच आएगा। यहाँ पर परसेंटेज का चिन्ह लगाना नहीं भूलना, ठीक है, परसेंटेज का चिन्ह लगाना नहीं भूलना, लिख लीजिए फटाफट। तो ये छोटी छोटी जो बातें हैं ये आपको तैयार रहनी चाहिए, जिससे आप कुछ बेहतर कर सकें, ठीक है। ओके डन, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ तो ये बताइए ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, क्वेश्चन ध्यान से देखिए, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव वो प्रतिशत में बदलिए। चल भैया रेडी, इसको परसेंटेज में बदलिए, कैसे होगा? रोशनी कुमारी बताइए, जब आप दीजिए फटाफट, कितना होगा, कैसे होगा? आ, शबनम बानू, ये तीन सौ पैंतालीस कहाँ से आया, कौन सी दुनिया से? हम्म, जल्दी करिए।
अ, सबसे पहले रिहान सिद्दीकी का आया था, लेकिन इनका मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्यों कुछ गड़बड़ लग रहा है इनका, पूरा गड़बड़ है। चलिए ठीक है, आइए, ये 25% आएगा, बिल्कुल सही है। आ, पहले इसमें से हम दशमलव हटाएंगे तब 100 से भाग हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसको परसेंटेज में बदलना है। तो साथ ही मेरे मैंने बताया था कि अगर आपको कभी भी परसेंटेज का चिन्ह लगाना है तो दिए गए नंबर को 100 से मल्टीपल करते हैं, 100 से इसको क्या करेंगे, गुणा कर देंगे ऐसे। अब इनको हल कर लीजिए तो 100 से 100 कट जाएगा, ये 25 बच जाएगा, सीधा सीधा ये हो गया। ये क्या आ गया, आंसर आ गया। महात्मा गांधी जी प्रणाम, आ गए आप, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है। आजकल लोग बड़े हिंसक हो गए हैं। चलिए ठीक है, तो समझ में आ गया सभी को। 3/8 को प्रतिशत के रूप में चेंज कीजिए भाई, बुरा नहीं मानना, ठीक है। 3/8 को परसेंटेज में बदलिए, जल्दी करिए, बताइए। हीरा मिश्रा, हम्म, थ्री अपॉन एट को परसेंटेज में कैसे बदलेंगे? चलिए हम सिर्फ और सिर्फ काम की बात करते हैं, फालतू का टाइम नहीं। देखिए साथी मेरे, मैंने बताया था कि परसेंटेज में बदलना है, अगर परसेंटेज का चिन्ह लगाना है तो हमेशा 100 से मल्टीपल करना है, तो इसको 100 से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। अब इनको काटे पीटेंगे, जो कटे पीटे काट दीजिए आप, आप इतने तो समझदार हैं ही, हम्म, काट दीजिए। किससे कटेगा ये भाई, 4 से काट दो, 4 दूना 8, और ये 25 आएगा। फाइनल में ये 75/2 आएगा। परसेंटेज में बदलना है यानी प्रतिशत का चिन्ह लगाना है। हम्म, क्या करना है, प्रतिशत का चिन्ह लगाना है। तो 75/2 परसेंटेज नहीं लिखेंगे क्योंकि ये एक अनुचित भिन्न है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इस तरह से आंसर नहीं लिखा जाता है। इसे हमेशा या तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखते हैं या फिर प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखा जाता है, ठीक है। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे तो 37 इंटू वन अपान टू आएगा, 37 इंटू वन अपान टू परसेंटेज ये आंसर आएगा। अब ये कैसे मैंने कर दिया, जिनको बेसिक नहीं आता है वो जरूर देखें। जैसे कुछ लोग आर्डर दे रहे हैं, फिर से बताओ, फिर से बताओ, मतलब मैं जब बता रहा हूँ तब इनका बुद्धि घास चरने गई है। हम्म, जब मैं बता रहा हूँ तो इनकी बुद्धि घास चरने गई है, अब फिर से बताओ, इनका आर्डर है बस। तो मैं तो ऐसे पागल हो जाऊंगा, आधा पागल तो पहले से हुआ हूँ। हम्म, तो ये सबको समझ में आया ना? हम्म। आ, इसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, कुछ जो जो पढ़े हैं उसी के बारे में चर्चा करेंगे। आ, ये बताइए, एक ही शब्द में बताइएगा, एक ही बार में, बिना कुछ करे। बीस अट्ठाईस पैंतीस एक सौ पाँच, क्वेश्चन देखिए, बीस अट्ठाईस पैंतीस और एक सौ पाँच का एलसीएम, एलसीएम क्या होगा? फटाफट जल्दी से जवाब दीजिए। पहला ऑप्शन है तीन सौ होगा, दूसरा ऑप्शन है चार सौ बीस होगा, तीसरा है कि सात सौ पैंतीस होगा और चौथा ऑप्शन है जीरो होगा। बताओ कितना आएगा? इन सभी नंबर्स के अगर हम एलसीएम निकालें, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो क्या आएगा? जल्दी करिए, फटाफट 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 बताइए। कोशिश करते रहिए। देखिए बिल्कुल कोशिश करना कभी बंद नहीं करना। जिंदगी में कभी कोई इंसान पूर्ण नहीं होता है, वो मरते दम तक सीखता है, है ना? कहते हैं कि जितनी अकल बादाम खाने से नहीं आती ना, उतनी अकल इंसान जब जिंदगी में फेल होता है, ठोकर खाता है, तब आ जाती है। इसलिए ठोकर कब खाओगे? जब आप कोशिश करोगे। हर क्षेत्र में कोशिश करो, हर जगह कोशिश करो, हिम्मत नहीं हारना कभी। हाँ, चाहे ठोकर खाओ, चाहे धोखा खाओ, चाहे लात घूसा खाओ, कुछ भी खाओ, लेकिन कोशिश करते रहो। चलिए, कोशिश करने का मतलब ये नहीं कि तुम गलत काम करो, मतलब अच्छे काम की कोशिश करो। तो इसका आंसर कोई बताया? सबसे पहले इसका आंसर अगर किसी ने बताया है तो उनका नाम है नेहा वर्मा। नेहा के बाद हीरा मिश्रा बताए हैं, लेकिन इनका तो आसमान में उड़ रहा है, इनका आंसर गलत है, इनका सही है। ठीक है नेहा जी, बिल्कुल सही आपका आंसर है। इसका आंसर आएगा चार सौ बीस, चार सौ बीस आएगा। अच्छा, एक आप लोगों से सजेशन चाहिए था, पूछना चाहते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा दिल थाम के। हमारे एक दोस्त जी हैं कृष्णा कुमार जी, उनकी एक बड़ी बुरी कहानी है। हाँ, मतलब एक बड़ी बुरी कहानी, मतलब ऐसा है कि उनका दौर जो इस समय टाइम चल रहा है बड़ा बुरा चल रहा है। एक्चुअली वो बड़े लंबे प्रेम कहानी में पड़े थे और उनके साथ कुछ गड़बड़ हो गया है। स्टोरी मुझे बहुत कुछ सिखाई, मैंने सुना। तो क्या आप लोग चाहते हैं उनकी दर्द भरी प्रेम कहानी हम संडे को सुना दें आपको? क्या?
बताइए, आप लोग चाहते हैं कि उनकी दर्द भरी कहानी, मतलब दर्द भरी धोखा वाली प्यार कहानी वाली कहानी आपको सुना दें, उससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। हाँ, चाहते हैं तो बोलिए हाँ, नहीं तो नहीं। संडे को, रविवार को सिर्फ पढ़ाई नहीं होगी, सिर्फ वही होगा। तो कितने लोग सुनना चाहते हैं? जो जो सुनना चाहते हैं बोले यस, और जो नहीं सुनना चाहते वो नो। तो भाई कितने लोग यहाँ पे किस किस कैटेगरी के हैं, अपनी अपनी थॉट बताइए फटाफट। इसमें मुझे जहाँ तक लग रहा है सब सुनना चाहते हैं, बस एक है रोशनी कुमारी, इन्हीं का ना है। देखिए कुछ भी चीज़ अच्छा है या बुरा है, वो मतलब सुख देने वाली या दुख देने वाली, सब चीज़ सुनना देखना चाहिए, उससे बहुत कुछ सीख मिलता है, समझ रहे हैं ना। जो दो दिन लाइट नहीं आती ना, तीसरे दिन आती है तभी लाइट का मज़ा आता है। तो वैसे ज़िंदगी में अगर निरंतर सुख सुविधाएं मिल रही हैं, सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो उसका थोड़ा महत्व कम समझ में आता है। लेकिन अगर कुछ गड़बड़ हो गया अचानक और फिर अच्छा होता है ना, तो बड़ी मज़ा आती है। हम्म, होता है ना। तो ये सारी चीज़ें आप समझ गए। इसमें हम रिवीजन करवा रहे हैं क्योंकि हम सब पढ़ा चुके हैं। कल एक नया चैप्टर पढ़ाएंगे, कल एक नया चैप्टर पढ़ाएंगे। हम्म, तो आप लोग ये बताइए, जो फ्रैक्शन का एलसीएम एचसीएफ बताया था, क्या आप जानते हैं कि भूल गए कुछ? ये रिवीजन है अभी। हाँ, तीन बटा पाँच व सात बटा नौ का एचसीएफ बताइए, जल्दी बताइए क्या आएगा फटाफट, रिवीजन हो रहा है। हम्म, बताइए फटाफट बताइए। ये क्वेश्चन है, क्या अड़तालीस संख्या पच्चीस का अपवर्त्य है? बोलिए यस या नो, ईमानदारी से। जी बिल्कुल, रेहान सिद्दीकी जी बिल्कुल सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप किसी लाइन में जा रहे हैं, हाँ, किसी लाइन में कहीं जा रहे हैं कुछ भी लेने, मान लो राशन लेने जा रहे हैं, आजकल तो यही मिल रहा है हर जगह, हाँ, पे चर्चा करेंगे तो कुछ लोग गाली भी देंगे, छोड़िए। अगर आप कहीं भी किसी लाइन में जा रहे हैं और उसमें आगे वाला गड्ढे में गिर गया, उसको तो दर्द हुआ, तकलीफ हुई, वो गिर गया गया, लेकिन आपको सीखने को मिला ना, सीखने को मिला ना कि वो गिरा इस पे गया तो आप मत जाइए उस रास्ते पे, है ना। वैसे अगर आप किसी की कहानी सुनेंगे तो वो तो गिरा, वो तो गया, लेकिन आप तो संभल जाएंगे ना, आप तो संभल जाएंगे ना, है ना। ये चीज़ है। हाँ, मैंने इसका आंसर पूछा था।
इसका अपवर्त है या नहीं है? तो देखिए अपवर्त क्या होता है इसके बारे में बहुत डिटेल में बता चुका हूं। इसका आंसर है नो, क्योंकि 25 से 48 कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, इसलिए ये इसका अपवर्त नहीं है। अपवर्त को शायद मल्टीपल बोलते हैं इंग्लिश में ना, हाँ मल्टीपल बोलते हैं इसको इंग्लिश में, मैंने बताया है क्योंकि हिंदी में बहुत से साथी हैं जो हिंदी भाषी राज्य से नहीं हैं, उनको नहीं समझ में आता है। क्लास में तो ऑल इंडिया के बच्चे जुड़ते हैं। हम्म, चलिए एक बात बताइए, फैक्टर पे चलते हैं, वो बताइए अपवर्तक, अपवर्तक बताइए। क्वेश्चन है ये छोटा सा है एकदम, क्योंकि हम सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट सिखाते हैं, बाकी कहानी आप खुद कर लोगे। हाँ, सिर्फ नींव मजबूत होनी चाहिए। बताइए पंद्रह के सभी अपवर्तक बताइए, फटाफट बताइए जल्दी। अपवर्तक सही लिख रहा हूँ गलत? हाँ, इनके सभी फैक्टर बताइए एक प्रकार से, जिसे हिंदी में एक और भाषा में विभाजक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विभाजक बोलते हैं। जल्दी करिए फटाफट। नहीं हाँ जी बिल्कुल आप गलत दिशा में जा रही हैं, अब की बार तो धोखा हो गया, अब की बार तो गलत है आपका, जितना बताया गलत है। हम बात कर रहे हैं अपवर्तक की। क्या बात कर रहे हैं? अपवर्तक की बात कर रहे हैं। अपवर्तक का मतलब आप नहीं समझ पाए मुझे लगता है। एक तीन पाँच पंद्रह पता नहीं, कामा वामा लगा के लिखिए तो समझ में आए, हवा में मत लिखिए। एक तीन पंद्रह, अच्छा ये आ रहा शिल्पा केसरवानी जी का। आ, ठीक है, लगभग सही है काफ़ी हद तक। देखिए अपवर्तक यानी विभाजक, इसका मतलब ये है कि एक ऐसी संख्या जो इस दी गई संख्या को पूरी तरह से विभाजित करेगी, कंप्लीटली डिवाइड करेगी, वो अपवर्तक है। तो जो लोग पंद्रह का अपवर्तक पैंतालीस बता रहे हैं महानुभाव, क्या पैंतालीस का भाग पंद्रह में जाएगा? अरे मतलब सही से जाएगा ईमानदारी से कि जबरदस्ती ले जाओगे? नहीं जाएगा ना, तो वो है नहीं। ठीक है, तो इनके अगर हम अपवर्तक की बात करें फैक्टर की, तो वन होगा, थ्री होगा, फाइव होगा, अगर और थोड़ा सा प्यार से बात करें तो ये भी हो जाएंगे, मतलब चार है। समझ में आया ना सभी को? सभी को समझ में आया? ये रिवीजन आज अभ्यास प्रश्न वाली क्लास ही है। कुछ लोग कहते हैं कि अभ्यास प्रश्न नहीं करवाते हैं, अगर आप सारी क्लासें देखोगे ना आपको सारे अभ्यास हो जाएंगे। हम्म? एक छोटा सा सवाल बताइए, सत्रह डेसीमीटर में कितना सेंटीमीटर? बोलिए। क्वेश्चन है सत्रह डेसीमीटर।
इसमें कितना सेंटीमीटर है बोलिए। ये सब भी इसमें मैं पढ़ाया हूँ, जो मैं पढ़ाया हूँ वही मैं पूछ रहा हूँ। पांडे जी मुझे लगता है कि आप पढ़ने नहीं आते हैं, आपकी इच्छाएं कुछ और कह रही हैं, हाँ, लेकिन आप कहीं गलत जगह आ रहे हैं। नाम, लिखावट, बनावट, बातचीत, ये मुझे लग रहा है इससे कि आप पढ़ने नहीं आते हैं। तो यहाँ पर पढ़ने जो आते हैं उनका स्वागत है बस। बताइए, डेसीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है। आ, इसका सबसे पहला जो जवाब है वो अगर किसी ने दिया है तो वो माहिरा पंडित ने दिया है। ठीक है माहिरा। सुजांती देवी, सी एल प्रजापति। देखिए साथियों, सेंटीमीटर से डेसीमीटर में नहीं, डेसीमीटर से सेंटीमीटर में बदलना है। इसका फार्मूला है, कहानी एक मैंने बताया था, आ, मिली सेंटी डेसीमीटर, मिली फिर सेंटी फिर डेसी तब मीटर। हाँ, यानी सेंटीमीटर के नीचे आता है डेसीमीटर। ये इतने तो होते हैं, मिली सेंटी डेसीमीटर। इसके नीचे क्या होता है? डेका, हेक्टो, किलो, ये होता है ना। हमें क्या करना है, हमें मेरे साथी डेसीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है। तो डेसीमीटर कहाँ गया? ए भाई निकल निकल निकल, ये है डेसीमीटर। डेसीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है, यानी हमें ऊपर जाना है, नीचे से ऊपर जाना है। तो ये दोनों बगल है, बगल में पड़ोसी हैं। ऐसी स्थिति में वन के बाद एक जीरो जरूर लगाते हैं अगर ये बगल बगल होते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर। अब इसे याद कर लेना और क्या बताऊं। बाकी अगर आपने जी, जीरो लेवल मैथ पढ़ा होगा, BASIC_MATH, मैंने वहाँ बहुत डिटेल से बताया। एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर होता है, ठीक है, कितना होता है? दस होता है, मिली सेंटी डेसीमीटर। लेकिन हम लोग कर क्या रहे हैं, एक मिनट रुकिएगा थोड़ा। मिलीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर ना, फिर मीटर। हमें डेसीमीटर से सेंटीमीटर में आना है। एक मिनट थोड़ा सा रुकिए। ये सेंटीमीटर है ना, साफ साफ तो लिखा है नहीं, ये डेसीमीटर, नीचे को आना है, सॉरी ऊपर को जाना है भाई। अच्छा, डेसी से सेंटीमीटर में जाना था। मेरा दिमाग भी थोड़ा कम काम कर रहा है आजकल, थोड़ा हैंग कर रहा है। एक मिनट रुक जाओ, ये सही लिखा है ना, थोड़ा सा रुकिए।
डेसी से सेंटीमीटर, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये सही है, कुछ भी गड़बड़ नहीं है। तो सत्रह डेसीमीटर में भाई मेरे सत्रह गुणे दस बराबर एक सौ सत्तर सेंटीमीटर आएगा। कितना आएगा? एक सौ सत्तर सेंटीमीटर। दिमाग थोड़ा हैंग कर रहा है, इस वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है कभी कभी। तो सभी समझ गए ना? तो ये बातें हो गई ख़त्म, आज की क्लास भी यहीं पे ख़त्म हो जाएगी। चलते चलते साथियों आपको एक बात याद दिला दें, अगर आप PVR study app download करते हैं तो आपको सातों दिन ये क्लासें मिलेंगी, ठीक है, सातों दिन ये क्लासें मिलेंगी। वैसे सप्ताह में ये यूट्यूब पर सिर्फ तीन दिन क्लास चलती है, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे। सोमवार, मंगलवार और बुधवार को हम यूट्यूब पर रात के दस से ग्यारह बजे बिल्कुल फ्री पढ़ाते हैं। अगर आप सातों दिन पढ़ना चाहते हैं तो PVR study ऐप में जाके देख सकते हैं, ठीक है। एक बात और बता दें, अगर आप हमारा ये प्रीमियम कोर्स ज्वाइन करते हैं, हाँ, शुल्क वाला जो होता है, तो जो अभी तक फ़ी आपको फाइव नाइन्टी नाइन पे करना होता था, ये आपके लिए बीस फरवरी तक ऑफर है कि आप इसे मात्र वन नाइन्टी नाइन में पूरा मैथ्स ले सकते हैं फर्स्ट सेमेस्टर, सिर्फ वन नाइन नाइन में आप समझ लीजिए। अगर आप इसे करना चाहते हैं तो इस नंबर पर, इस नंबर पर ध्यान दीजिए, ये अलग से एक नंबर है, आपको एक कोड बता रहा हूँ, ये लिख के भेजना है, ज्वाइन ये फर्स्ट वन एस टी मैथ, ये लिख के भेजना है, ठीक है, व्हाट्सअप पे। बाकी फ्री पढ़ना है यूट्यूब पे PVR study Allahabad channel को सब्सक्राइब करके रखिए, फेसबुक पे PVR Study के पेज को फॉलो करिए, इंस्टाग्राम ट्विटर पे फॉलो करिए और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।